हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आप देखेंगे बहुत ही सुंदर सी और बहुत ही सिंपल सी नेक की डिज़ाइन का ट्यूटोरियल। इसके लिए हमने पेपर कैनवास लिया है जिसकी चौड़ाई छः इंच की है और लंबाई यहाँ पर साढ़े पंद्रह इंच की हमने ली है। फैब्रिक पे पेस्ट करके इसका जो सेंटर का हिस्सा है ये हमने क्रीज करके इस तरह से बनाया है। यहाँ पर हमें मार्क देना है और पेपर कैनवास के आसपास में हमने तीनों साइड में मार्जिन छोड़ा है। यहाँ पर हमें सेंटर से एक साइड में ये लेस को अटैच करना है। एक साइड की ये सिलाई लेने के बाद हमें ये दूसरी साइड में आना है और इस तरह से यहाँ पर सिलाई लेकर इसे सेट करेंगे। फिर दूसरी साइड में, सेंटर की दूसरी साइड में भी ऐसे ही इस लेस को हम स्टिच करेंगे। फिर ऐसे ही लेस की दूसरी साइड में हमें सिलाई लेकर इसे यहाँ लॉक करना है। ये हमने सेंटर में लेस अटैच कर दी है। अभी बाकी जो किनारे हैं तीनों और वहाँ हमें लेस अटैच करनी है, पर उसके लिए यहाँ जो फैब्रिक है इसे हमें टर्न करके इस तरह से आयरन करके सेट किया है। देखिए इस तरह से टर्न करके आयरन किया है और इसे सेट कर दिया है। अभी हम कुर्ती का राइट साइड लेंगे। कुर्ती के राइट साइड के हिस्से में इस नेक पीस को यहाँ पर प्लेस करेंगे सेंटर से सेंटर मिलाते हुए, और नेकलाइन को हमने ऊपर मार्क किया है उसे थोड़ा सा इस पीस को ऊपर रखेंगे और यहाँ पर पिनअप करके इसे अटैच करना है। पर अटैच करने के लिए इसके तीनों और इसके नीचे हम लेस को यहाँ पर दबाते हुए इस तरह से सिलाई लेंगे। इसी लेस के मैच की ये दूसरी लेस ली है हमने जो छोटी साइज़ की है, और यहाँ पर इसके नीचे दबाते हुए हम सिलाई लेंगे। इसकी पट्टी फोल्ड करके हमने आयरन किया था जिसे सेट किया है, तो यहाँ पर ये आसानी रहेगी इसकी सिलाई लेने में और यहाँ पर लेस नीचे दबाते हुए इसकी सिलाई लेने में।
इस तरह से ये तीनों और हमारी लेस अटैच हो गई और ये पेज भी यहाँ पर अटैच हो गया है। यहाँ पर हमारी नेकलाइन, हमने यहाँ पर बॉटनेक का शेप दिया है तो बॉटनेक की यहाँ पर फिनिशिंग देनी है नेक की। आप यहाँ पर कोई भी नेक की फिनिशिंग दे सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। और ये सिंपल सी हमारी नेक की डिज़ाइन बन के रेडी है। इसके बीच में हम कुछ बटन अटैच करेंगे और इस तरह से देखिए इसका लुक कितना अच्छा आया है। बहुत ही सिंपल है और बहुत आसान है इसे बनाना। Thank you so much for watching. Bye bye.